कर्मचारियों को सुप्रीम कोर्ट का बड़ा तोहफा। पेंशन योजना पर सुनाया बड़ा फैसला। खत्म की पंद्रह हजार वेतन की सीमा।
पूरे वेतन पे पेंशन मिलनी चाहिए, ये पहले से लिखा था, बाद में इन्होंने निकाल दी वो चिट्ठी। फिर उसके लिए कोर्ट में लोग गए, कोर्ट ने निर्णय दिया था, पेंशनरों के पक्ष में कोर्ट ने निर्णय दिया है सुप्रीम कोर्ट ने कि इनको ये हायर पेंशन, क्योंकि वो ज़्यादा पैसे भर रहे तो ज़्यादा पेंशन मिलना वाजिब है।
नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। EPS 95 पैंसठ लाख पेंशनर्स है उन सभी के लिए बहुत ही बड़ी खबर मिली है। EPS पेंशनर्स के लिए सबसे पहली बड़ी खबर मिली है कि पंद्रह हज़ार रुपये से जो अधिक बेसिक सैलरी वाले कर्मचारी है उनकी नई पेंशन योजना लाने पर विचार करी है केंद्र की मोदी सरकार। तो आखिर इस अपडेट की क्या है पूरी सच्चाई? जो बेसिक सैलरी वाले हैं, जो कि पंद्रह हज़ार रुपये से अधिक बेसिक सैलरी वाले कर्मचारी पेंशनर्स, उनके लिए क्या मोदी सरकार नई पेंशन योजना लाने जा रही है? इस अपडेट की आखिरी पूरी सच्चाई क्या होने वाली है, वीडियो में विस्तार से इसके बारे में जानेंगे। साथ ही अगली बड़ी अपडेट आ रही है उसको बारे में भी जानेंगे कि EPS जो पेंशनर्स की पेंशन की बढ़ोतरी को लेकर जो तीन सौ तैंतीस फीसदी पेंशन में राशि में जो आपको मिलती है उसमें बढ़ोतरी को लेकर जानकारी बताई जा रही है। इस अपडेट की भी सारी सच्चाई जानेंगे। अगर आप एक EPS Pension धारक है तो इस वीडियो को ध्यान से देखते रहिएगा। आपकी EPS Pension हाइक को लेकर भी बड़ी अपडेट मिली है तो आप इस वीडियो को आखिर तक देखते रहिएगा। आप सभी पेंशनर्स के लिए काम की जानकारी होने वाली है। ऐसी और भी पेंशन से जुड़ी ताज़ा जानकारी पाना चाहते हैं और अगर आप इसी चैनल पर नए हैं और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी ऑल पर प्रेस कर दे ताकि नई EPS Pension से जुड़ी इस तरह की लेटेस्ट रोजाना ताज़ा अपडेट आपको देखने को मिलेगी। तो चलिए जानते हैं जानकारी को विस्तार से। तो पहली बड़ी अपडेट ये मिली है कि EPS 95 pensioners है उनको मिला बड़ा तोहफा। सरकार ने तीन सौ तैंतीस फीसदी बढ़ाई EPS Pension. देखे सरकारी अपडेट। तो क्या सरकार का इस फैसले को लेकर अपडेट जारी हुआ है कि आखिर आपकी जो पेंशन एक हज़ार रुपये की मिनिमम मिलती है उसमें क्या तीन सौ तैंतीस फीसदी की बढ़ोतरी होगी और इस अपडेट की आखिरी क्या सच्चाई होने वाली है, सरकार ने क्या ऐलान किया है और क्या आपकी पेंशन में अब बदलाव होंगे। तो ये वीडियो अंत तक ध्यान से देखते रहिएगा। पेंशन की बढ़ोतरी की सारी सच्चाई आई सामने। कमांडर अशोक राउत की मेहनत लाई रंग। तो कमांडर अशोक जी राउत के द्वारा पिछले काफी लंबे समय से EPS Pension धारकों की पेंशन की बढ़ोतरी को लेकर संघर्ष लड़ा जा रहा है। क्या उनके संघर्ष को अब क्या सफलता मिली है? तो पेंशन को लेकर क्या यह जानकारी मिली है आपको बता दें कि कमांडर अशोक राउत की मेहनत को सफल बताया जा रहा है और आज रात बारह बजे से पेंशन आपके खाते में ट्रांसफर होगी और बोनस भी आपको पंद्रह हजार रुपये का मिलेगा। ये किन कर्मचारियों को मिलेगा और इस अपडेट की आखिरी क्या सच्चाई होने वाली है? क्या सरकार ने कोई फैसला किया है EPS Pension से जुड़ा, जिससे कि एक हज़ार रुपये की पेंशन की राशि बढ़ाने को लेकर पेंशनर्स मांग कर रहे हैं? तो काफ़ी लंबे समय से उनकी ये मांग बनी हुई कि सरकार एक हज़ार रुपये की जो मिनिमम पेंशन की राशि उसमें बढ़ोतरी करे और सात हज़ार पाँच सौ रुपये, नौ हज़ार रुपये, आठ हज़ार पाँच सौ रुपये को लेकर अलग अलग यानी कि पेंशनर्स के द्वारा मांग जारी है। लेकिन सरकार ने आखिर इस फैसले को लेकर क्या आधिकारिक घोषणा की है और EPFO और सुप्रीम कोर्ट का क्या फाइनली फैसला होने वाला है? तो अगर बात करें इस अपडेट की आखिरी सच्चाई की, तो ऐसा फिलहाल कोई भी सरकार से आधिकारिक ऐलान जारी नहीं हुआ है। ताज़ा जानकारी जो मीडिया रिपोर्ट के अनुसार बताई जा रही है कि आपकी पेंशन में ये बदलाव होंगे। तीन अपडेट आई है, अलग अलग तीनों अपडेटों को जानेंगे, जो कि तीनों अपडेट आप सभी पेंशनर्स के लिए बता दें कि मीडिया रिपोर्ट के अनुसार होने वाली है, लेकिन आपको जाना बहुत ही जरूरी जो कि आपकी पेंशन से जुड़ी हुई है।
कर्मचारी भविष्य निधि संगठन यानी कि employee provident fund organisation subscriber है जो EPFO अपने सब्सक्राइबर को सुप्रीम कोर्ट में जल्द आपको राहत दे सकता है, यानी कि आपको सुप्रीम कोर्ट से जल्द राहत मिल सकती है। दरअसल सुप्रीम कोर्ट के फैसले से कर्मचारी भविष्य निधि ईपीएफ में योगदान करने वाले लाखों कर्मचारियों की पेंशन योजना की पेंशन है जो ईपीएस एम्प्लॉय पेंशन वो एक ही झटके में तीस यानी जो आपकी तीन सौ तैंतीस फ़ीसदी से यानी कि बढ़ करके यानी कि जो आपको मिलेगी ऐसी जानकारी बताई जा रही है। जो आपको वर्तमान में मिलती है उसमें पेंशन की राशि जो सुप्रीम कोर्ट से आपको राहत मिलेगी उसके बाद बढ़ सकती है। और EPFO ने जो कर्मचारियों की EPS Pension के लिए अधिकतम वेतन लिमिट पंद्रह हज़ार रुपये मूल वेतन तय किया है। अब सुप्रीम कोर्ट कर्मचारी भविष्य निधि संगठन की इस लिमिट को खत्म कर सकता है। और ये मामला विचाराधीन है, उस पर लगातार सुनवाई भी चल रही है। कर्मचारियों की पेंशन योजना जो पेंशन की गणना है वो अंतिम वेतन यानी कि उच्च वेतन ब्रैकेट पर भी की जा सकती है और EPFO के इस फैसले से कर्मचारी को कई गुना ज़्यादा EPS Pension मिलेगी। बता दें कि पेंशन पाने के लिए ईपीएफ में दस साल तक योगदान करना आपको बहुत ही जरूरी है। जैसे कि आप बीस साल की सेवा पूरी करते हैं तो दो साल का आपको वेटेज भी मिलता है। तो EPS Pension को लेकर पहली बड़ी अपडेट होने वाली बात करें दूसरी बड़ी अपडेट जिसमें आपकी पेंशन की बढ़ोतरी को लेकर भी जानकारी मिली है कि EPFO की जो पेंशन है उसमें वृद्धि होने जा रही है और EPFO पेंशन भोग की बहुत ही बड़ी खबर, मासिक न्यूनतम पेंशन जो एक हज़ार रुपये से बढ़कर होगी वो आपकी सात हज़ार पाँच सौ रुपये, जो कि पेंशनर्स के द्वारा चार सूत्रीय मांगों में से सबसे प्रमुख मांग है कि सरकार मिनिमम पेंशन को एक हज़ार रुपये से बढ़ा करके सात हज़ार पाँच सौ रुपये करे। तो इस पेंशन को लेकर क्या सच्चाई होने वाली, क्या चार सूत्रीय मांगे पेंशन की वो मंजूर होने वाली हैं, क्या इसको लेकर मोदी सरकार का ऐलान होने वाला है? तो सरकार से फिलहाल कोई भी पेंशन की बढ़ोतरी को लेकर आधिकारिक ऐलान जारी नहीं हुआ है, नहीं EPFO ने और सुप्रीम कोर्ट ने ऐलान जारी किया है। इस तरह की जानकारी जो मीडिया रिपोर्ट के अनुसार मिल रही है, लेकिन फिलहाल यह मामला पेंशन से जुड़ा लंबित है। सभी पेंशनर से उनके हक में फैसला बताया जा रहा है कि सात हज़ार पाँच सौ रुपये की पेंशन अगर लागू होती है तो सभी पेंशन धारक उनके फैसला हक में होने वाला, लेकिन सरकार ने अभी तक लागू नहीं किया है पेंशन को। यह ताज़ा जो मीडिया रिपोर्ट के अनुसार जानकारी बताई जा रही है, लेकिन सरकार ने फिलहाल इस लिमिट को लेकर कोई भी ऐलान जारी नहीं किया है। अगर आप भी नौकरी पेशा हैं और आपकी सैलरी से आपका कर्मचारी भविष्य निधि संगठन यानी कि ईपीएफ करता है तो ये खबर आपको खुश कर देगी। EPFO के तहत वेतन वर्ग है उसको मिलने वाली न्यूनतम मासिक पेंशन की बढ़ाने की काफ़ी लंबे समय से मांग की जा रही है। तो अब इसको लेकर एक नया अपडेट मिला है कि राष्ट्रीय संघर्ष समिति ने भी काफ़ी लंबे समय से इस पेंशन की बढ़ोतरी को लेकर संघर्ष किया है। तो समिति ने जो कई बार यानी कि पंद्रह पंद्रह दिनों का श्रम मंत्रालय को नोटिस भी था, जिसके कारण भी पेंशन धारकों की जो प्रमुख मांगे है उन्हें बढ़ाने को लेकर, लेकिन फिलहाल कोई भी पेंशन की बढ़ोतरी को लेकर फिलहाल पेंशन धारकों को आश्वासन नहीं मिले हैं, लेकिन पेंशन की बढ़ोतरी अभी तक नहीं मिली है। पेंशन की बढ़ोतरी की समस्या अब भी बरकरार है। तो पेंशन धारक उनकी क्या सरकार अब पेंशन में बढ़ोतरी करेगी या फिर नहीं? तो फिलहाल सरकार से ऐसा कोई भी ऐलान जारी नहीं हुआ है, न ही कोई श्रम मंत्रालय ने ऐसा कोई ऐलान किया है कि पेंशनर्स की पेंशन में बढ़ोतरी होगी। तो फिलहाल यह EPS Pension से जुड़ा मामला लंबित है, जिसको लेकर मीडिया रिपोर्ट के अनुसार अलग अलग आपको अपडेट देखने को मिल रही है कि आप सभी की पेंशन बढ़ेगी या फिर सात हज़ार पाँच सौ रुपये होगी या फिर आपकी सैलरी में बढ़ोतरी होगी, लेकिन फिलहाल ऐसा कोई आधिकारिक ऐलान जारी नहीं हुआ है। जैसे ऐलान जारी हो जाएगा तो यहाँ पर आपको चैनल पर सबसे पहले अपडेट देखने को मिलेगी। लेकिन ये ताज़ा जानकारी मीडिया रिपोर्ट के अनुसार इस तरह की बताई जा रही है कि पेंशनर्स की पेंशन में बढ़ोतरी होगी, लेकिन आपको सही और सटीक जानकारी यहाँ पर आपको मिलती रहेगी। तो अगली बड़ी अपडेट जो ताज़ा जानकारी बताई जा रही है कि एक उच्च स्तरीय समिति ने कर्मचारी भविष्य निधि संगठन जो EPFO के तहत वेतन लिमिट है आपका मौजूदा वर्तमान में पंद्रह हज़ार रुपये, जिसके अनुसार आपकी पेंशन की गणना की जाती है।
उस लिमिट को बढ़ा करके इक्कीस हज़ार रुपये प्रति माह करने का प्रस्ताव किया है। हालाँकि समिति ने कहा है कि सरकार सभी सूचनाओं पर विचार करते हुए इसे बाद की तारीख से वर्धित दर को लागू कर सकती है। जो चार सूत्री मांगे जिनमें से पेंशनर्स की यह भी मांग प्रमुख अगर कहे तो ये भी प्रमुख मांग है कि पंद्रह हज़ार रुपये का सैलरी लिमिट खत्म किया जाए और या फिर इक्कीस हज़ार रुपये लागू किया जाए या फिर उससे अधिक या फिर अंतिम वेतन के अनुसार पेंशनर्स की जो पेंशन की गणना की जाए, इस तरह की पेंशनर्स की सरकार से उम्मीदें हैं, सरकार से मांग भी है। तो EPFO की जो कर्मचारी की जो वर्तमान में सैलरी लिमिट है पंद्रह हज़ार रुपये जैसे बढ़ा करके इक्कीस हज़ार रुपये की जा रही है। मौजूदा नियमों के तहत बीस से अधिक कर्मचारी वाली किसी भी कंपनी को EPFO के साथ पंजीकृत होना चाहिए और पंद्रह हज़ार रुपये से कम आय वाले जो सभी कर्मचारी उनके लिए ईपीएफ योजना जो कि अनिवार्य है। यहाँ पर आपकी वेतन की लिमिट है जो पंद्रह हज़ार रुपये का लिमिट है उससे बढ़ा करके इक्कीस हज़ार रुपये करने से अधिक कर्मचारी सेवानिवृत्ति अंतर्गत आएंगे, यानी कि सेवानिवृत्त होंगे वो इसके अंतर्गत अधिक कर्मचारी जुड़ पाएंगे। और यह सीमा को यानी कि जो इस लिमिट है पंद्रह हज़ार रुपये से बढ़ा करके इक्कीस हज़ार रुपये करने से, जिससे कि अन्य सामाजिक सुरक्षा योजना कर्मचारी राज्य बीमा निगम है उसके साथ भी इसे संरेखित करेगा। यहाँ लिमिट है जो कि पंद्रह हज़ार रुपये की जगह इक्कीस हज़ार रुपये होगी। तो इस तरह की जानकारी बताई जा रही है। तो फिलहाल मोदी सरकार ने क्या पेंशनर्स की पेंशन को लेकर ऐलान किया है, तो ईपीएस पेंशनर्स के लिए अभी बहुत बड़ी खबर होने वाली है कि पंद्रह हज़ार रुपये से अधिक बेसिक सैलरी वाले कर्मचारी उनके लिए नई पेंशन योजना पर विचार करी है। केंद्र की मोदी सरकार लाखों कर्मचारी पेंशनर्स को होली से पहले मिल सकता है बड़ा तोहफा। तो चार फीसदी तक आपका डीए बढ़ चुका है और आपको बता दें कि यह जल्द ही होली से पहले आपके खाते में भुगतान भी किया जा सकता है, लेकिन कंफर्म अपडेट नहीं मिला कि होली से पहले ही आपका डीए भुगतान किया जाए। अगर बात करें मोदी सरकार ने पेंशनर्स को क्या यानी कि आश्वासन दिया है, तो संगठित क्षेत्र के पंद्रह हज़ार रुपये से अधिक मूल वेतन पाने वाले कर्मचारी पेंशन योजना के तहत अनिवार्य रूप से वर्तमान में नहीं आते कर्मचारी, उनके लिए नई पेंशन योजना लाने पर विचार करिए मोदी सरकार। बाद में आपका जो मासिक मूल वेतन है जो कि पंद्रह हज़ार रुपये है, जिससे बढ़ा करके पच्चीस हज़ार रुपये करने को लेकर मांग हुई है, उस पर विचार विमर्श भी किया गया है, लेकिन इस प्रस्ताव को अभी तक मंजूरी नहीं मिल पाई है। उद्योगों के अनुमान के अनुसार पेंशन की वेतन बढ़ाने से संगठित क्षेत्र के पचास लाख और कर्मचारी EPS ninety five pension के दायरे में आ सकते हैं, वो भी इस पेंशन का लाभ उठा पाएंगे। यानी कि आपका जो इक्कीस हज़ार रुपये का सैलरी लिमिट है या फिर पच्चीस हज़ार रुपये का सैलरी लिमिट लागू होता है तो अनेक नए कर्मचारी वो भी जुड़ पाएंगे, वो भी इस पेंशन का लाभ उठा पाएंगे। तो इस तरह की आपकी EPS Pension को लेकर अलग अलग तीन अपडेट होने वाली है, लेकिन सरकार ने फिलहाल पेंशन की बढ़ोतरी को लेकर कोई घोषणा नहीं की है, नहीं सुप्रीम कोर्ट ने फिलहाल कोई घोषणा की है कि आप सभी की पेंशन में बदलाव होगा। तो फिलहाल ये पेंशन ईपीएस से जुड़ा मामला लंबित है, आपको कुछ समय और भी इंतजार करना पड़ सकता है, क्योंकि वर्तमान में लोकसभा चुनाव को देखते हुए आचार संहिता लागू है, जिसके कारण अब सरकार के द्वारा पेंशन से जुड़ा कोई भी नया फैसला वर्तमान में नहीं लिया जा सकता है, ऐसी जानकारी मिल रही है। तो फिलहाल जैसे ही कोई आधिकारिक अपडेट मिलेगी आपकी पेंशन से जुड़ी तो सबसे पहले यहाँ पर आपको देखने को मिलती रहेगी। तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी ऑल पर प्रेस कर दीजिए।